जै जै श्री राम जै जै हनुमान भक्त जनों तुलसी दास जी द्वारा रचित श्री राम चरित मानस में सबसे सुन्दर तसंग आता है सुन्दर कांज का जी हां यह सुन्दर कांज परम राम भक्त श्री हनुमान जी की अनेक अनेक लीलाओं का वर्णन करता है कहते हैं सुन्दर कांज को पढ़ने सुनने एवं गाने से भक्तों को पूरी रामायन पढ़ने का शुब भल प्राप्त होता है तथा साथ ही साथ हनुमान जी और प्रभूश्री राम जी की कृपाएं फ्राप्त होती तो आईए पवित्र पावन सुन्दर कांड का संगीत मैश्रमन इस सरलवाणी में सुनते हैं एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये भगवान श्री राम चंदर जी महराज की बुली श्री हनुमान जी महराज की रामायन में सबसे सुन्दर रामायन में सबसे सुन्दर पगतो सुन्दर कांड श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर पगतो सुन्दर कांड है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर मा सीता को खोचते खोचते श्री हनुमान जी अंगत जामबंत जी और अन्यवीर सागर तक पर आ पहुँचे जामबंत के याद दिलाने पर श्री हनुमान जी को उनका बल याद आ जाता है और वे प्रभुराम जी की मुद्रिका को मुख में डालकर पवन वेक से उड़कर सागर पार करने को निकल पड़ते हैं मार्ग में उन्हें सुरसा नामक राक्षसी मिलती है जिसे देवताओं ने आहार का वरदान दिया हुआ है देवताओं के वरदान का मान रखते हुए श्री हनुमान जी उसके पेट में से होकर निकल आते हैं सुरसा उनकी चतुराई से अतिप्रसन्न होती है और उन्हें विजय होने का आशिरवाद देती है उड़ते उड़ते अनुमान जी लंका नगरिया पहुँचते हैं के क्या देखते हैं द्वार पर लंकिनी पहरा दे रही है श्री हनुमान जी जियों ही लग रूप बना कर भीतर प्रवेश करने लगते हैं कि लंकिनी उनका मार्ग रोपकर उनसे युद्ध करने लगती है मारी लात मुस्ठिकाती मारी लंकिनी धरा पे गिर आई जाओ राम के काज कराओ हनुमत से वो बत लाई अनुमान के हाथों मर के मुक्ती उसने पाई है लंका भीतर हनुमत आई अखियां फिर चोंधाई है स्रीया मा का पता न पाई स्रीया मा का पता न पाई एरत में हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है लामा यण में सभिसे सुंदक भंग तो सुंदर कान है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे लंका में घूमते घूमते अचानक उन्हें श्री राम नाम अंकित एक खुटिया दिखती है सत्य जानने हे तुँ वे ब्रहमन का रूप बना खुटिया में जाते हैं तो वहाँ पर पापी रामन का श्री राम का परंभक्त भाई विभीशन को पाते हैं दोनों में मैत्री हो जाती है और वही से हनुमान जी को मा सिया का पता प्राप्त होता है अशोग बाटिका में पहुँचकर श्री हनुमान जी मा सिया को प्रभू की मुद्री का देकर उनका संदेश देते हैं और मा सीता से वादसल्य और धेर सारे वरदान प्राप्त करते हैं मा सीता की अनुमती लेकर वो बग्या से फल तोड़ कर खाने लगते हैं जिससे उनका राक्षसों से भैंकर युद्ध हो जाता है जिसमें रावन का पुत्र अक्षय कुमार भी उनके हाथों मारा जाता है अब रावन का परम प्रतापी पुत्र मेगनाद उन्हें पकड़ कर अपने पिता रावन के पास ले जाता है सीता मा को वापस कर दो हनुमत ये समझाते हैं सुनी बात हनुमत की रावन क्रोध में आ जाते हैं केल पोरी पट बांद पुनी फिर पूँछ में आगती लगवाए अनुमत ने भी राम बोल के सारी लंका जलवाई गुझ रहा लंका में देखो भगतों जैश्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणदान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर पुग तो सुन्दर कान है शीहन मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर श्री हनुमान जी ने जै जै श्री राम का उधोश करते हुए सारी लंका को अपनी जलती हुई पूँच से जला दिया इधर हनुमान जी जै श्री राम बोलते जाते उधर लंका में हाहा कार मचता जाता एक विभीशन की कुटिया को छोड सारी लंका जल कर राख बना दी समुद्र में अपनी पूँच की आग बुझा कर हनुमान जी मा सिया के सन मुख फिर आते हैं और निशानी स्वरूप उनकी चूडा मनी लेकर जै श्री राम का उद्धोश करते हुए रामा दल में लौट आते हैं प्रभू श्री राम सीता का संदेश प्राप्त करते हैं तो हनुमान को फ्रिदय से लगा लेते हैं और उन्हें भरत समान आई बताते हैं अब प्रभु की सेना सागर तट पर आप पहुंची है तीन दिनों तक करी तफस्या फिर भी सागर ना माना शिरी रामने अगनिवान फिर अपने धनुश पर खाताना शमा मांगली सागर ने और ये उपाय थे बतलाए नल और नील के हाथों सागर परसे तू को बंधवाए शिला तेर गई सागर में जिस पर तो लिखा श्री राम है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर तो सुन्दर कान है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर सागर पर सेतू बांध राम सेना लंका तठपरा पहुची रामन का भाई विबीशन तो पहले ही रामा दल में सम्मिलित हो चुका था आज रामन सेना का संचालन मेगनात कर रहा है और इधर राम सेना का नेत्रत्व लक्षमन जी कर रहे है दोनों योधाओं में घंगोर भयन कर युद्ध हुआ कि तभी मेगनात ने शक्ति प्रहार से लक्षमन जी को मुर्चित कर दिया विबीशन के कहने पर लंका नगरी से श्री हनुमान जी वैद्य सुशेण को लियाए वैद्य जी के बतायनु साल श्री हनुमान जी पवन वेग से उड़कर हिमालय परवत श्रंकला से संजीवन भूटी वाला द्रोना गिरी परवती उठालाए संजीवन ग्रहन करते ही लक्ष्मन जी जीवित हो उठे और पूरे रामा दल में जै श्री राम और जै हनुमान जी की जैकार होने लगी बूटी वाला परवत लाए प्राण लखन के राखे थे राम काज करने में हनुमत भगतों सबसे आगे थे भरत समान बताए राम जी उनको हिर्द लगाए थे प्रेम के आँसू भक्त और भगवान के आँखों आए थे राम चरण में बैठ गए थे राम चरण में बैठ गए थे भगतों फिर हनुमान है श्री हनुमत की लीला ओटा करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुंधर है श्री हनुमत की लीला ओटा करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुंधर है रावन और राम जी के बीच घंगोर युद्धु हुआ भक्तों और रावन का अंकर प्रभूश्री राम जी ने मा जानकी को उनकी कैद से छुड़ाया और भाता लक्षमन अपनी पत्नी सीता और अनेक अनेक योध्धाओं के साथ पुश्पक विमान चड़कर अयोध्या आ गए भाई भरत ने विधी विधान से राम जी का राज तिलक करवाया अयोध्या नगरी ने दीप जलाकर सारे नगर में दीपावली मनाई देश देश आंतर के राजाओं ने राम जी और सीता जी को अनमोल उपहार दिये विभीषण ने भी अनमोल रतनों की माला मा सीता को भेट स्वरूर दी जो मा सीता जी ने हनुमत के कले में पहना दी और हनुमत को देखो माला का एक एक मन का तोड़ता जाता है और उसे फेटता जाता है विभीषण के पूछने पर हनुमान जी कहते हैं कि जिस माला में श्री राम नहीं वो माला भला मेरे किस काम की क्रोध्वे विवीशन के ताना देने पर हनुमान जी क्या करते हैं आईए सुनाता हूँ लंका पती ने हसी उड़ाई आखों आसु भराई सीना चीर के रामसिया का दर्शन सब को करवाई राम नाम का चंदन अपने कनमन पे सब रंग डाला राम भगत कोई हुआ न होगा अनुमत तुम सामत वाला जिसकी श्वास श्वास में भगतों पस्ते प्रभु श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे रामायन में सबस्ते करते लाम है